तुम्हें पता है जो हम रिसाइकल पानी पीते उसको साफ करने के लिए उसके अंदर मिलाये जाता है कैलसियम हाइपोक्लोराइट जो की देखने में कुछ इस तरह का दिखाई देता है लेकिन आज इसी की मदद से हम एक रोकिट बनाने वाले हैं रोकिट को इस टेस्ट्यूट के अंदर बनाएंगे तो पहले इसकी नोजल को गरम करके पतला कर लेते हैं जिसे की रोकिट जैसे ही आवाज आए अब इसके अंदर हमने कैलसियम हाइपोक्लोराइट डाल दिया अब जैसे ही break oil को इसके अंदर डालेंगे तो कुछ ही देर बाद अपना rocket engine स्टार्ट हो जाएगा अब की बार हमने एक strong oxidizer का यूज किया और फिर से हम डालने वाले है ये break oil आप ऐसा कुछ भी कहीं पर भी try करने की कोशिस ना करें ये सिर्फ educational और entertainment purpose के लिए है